नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल गोविंद टीच में। देखते हैं हम कर रहे हैं क्लास टेंथ मैथ्स का रिवीजन, क्योंकि एग्जाम बहुत पास आ गई तो हम खास खास क्वेश्चन करेंगे जो एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो देखना है क्वेश्चन है हमारे पास, यदि यदि मतलब if tan A tan A is equal to क्या दिया है, फोर अपॉन थ्री, तो अपने को फाइंड करना है साइन ए का मान। किसका मान फाइंड करना है, किसकी वैल्यू अपने को फाइंड करनी है, ज्ञात करना है, साइन ए का मान अपने को ज्ञात करना है। तो आप मुझे बताओ, त्रिकोणमिति रेशियो के जो अनुपात होते हैं उसको मैंने एक ट्रिक बताई थी, पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा। मतलब हमको याद रखना है, यहाँ पर लिख के बता रहा हूँ मैं आपको, पाकिस्तान भूखा प्यासा, टुक्कू क्या है ट्रिक, हिंदुस्तान हरा भरा, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। तो साइन कोस टेन, तो हमारे पास टेन क्या दिया है, फोर अपॉन थ्री, टेन क्या होता है, पी अपॉन बी। आवाज मत करो बेटा ज़्यादा, है ना। टेन थीटा क्या दिया है, पी अपॉन बी, तो tan A is equal to क्या होता है, पी अपॉन बी, मतलब पी दिया है फोर और बी दिया है थ्री। परपेंडिकुलर कितना दिया है, फोर, और बेस कितना दिया है, थ्री। क्षमा। अब देखना, हम एक राइट एंगल बनाएंगे, राइट एंगल ट्राइंगल बनाएंगे, क्योंकि हमारा जो ट्रिग्नोमेट्री जो चलता है वो इस ट्राइंगल के अकॉर्डिंग चलता है। और हमको परपेंडिकुलर हमेशा जो थीटा रहेगा ना उसके सामने का रहेगा। आपको ये चीज़ हमेशा दिमाग में फिट करना है अभी मेरे साथ, हमेशा के लिए, ज़िंदगी भर ही नहीं भूलोगे आप, है ना, ध्यान देना। हमने थीटा ये लिया तो यहाँ से कितने रास्ते निकलते हैं दोस्तों, दो। एक रास्ता इधर निकलता है, एक रास्ता इधर निकलता है। जहाँ पर ये रास्ता ख़त्म होता है, जो रास्ता ख़त्म होता है वो हमारा परपेंडिकुलर कहलाएगा। देखो इधर से रास्ता यहाँ पर गया, इधर से रास्ता यहाँ पर गया, तो इसका परपेंडिकुलर कौन कहलाएगा, ये, मतलब लंब कौन कहलाएगा, ये। तो इसको हम दे देंगे पी। याद रखना, ये परपेंडिकुलर हो गया तो दूसरा ऑटोमेटिक बेस हो जाएगा, क्योंकि जो कर्ण होता है हाइपोटेनस वो हमेशा आड़ा होता है। हाइपोटेनस क्या होता है, आड़ी लाइन होती है। तो ये हम इसको ऐसे करेंगे। अगर हमारे पास थीटा ये रहता, ए यहाँ लिखते तो परपेंडिकुलर कौन रहता, ये, और बेस ये हो जाता, और हाइपोटेनस चेंज नहीं होगा, बस चेंज परपेंडिकुलर होगा और बेस होगा, वो भी थीटा के ऊपर डिपेंड करेगा। हमने ए यहाँ लिखा तो सामने वाला कौन होगा, पी, परपेंडिकुलर। क्लियर है? देखना अब जो जो दिया वो लिख लेते हैं हम। पी कितना है अपने पास, फोर, मतलब पी कितना है फोर, बेस कितना है थ्री, बेस कितना है थ्री। अपने को क्या चाहिए, एच चाहिए, तो यहाँ पर इसको एक ट्राइंगल मान लो ए बी सी, मान सकते हैं। इन Triangle A B C. बेटा आवाज मत करो, आवाज मत करो बेटा। एंगल बी कितने डिग्री का है? 90 डिग्री का। एंगल बी कितने डिग्री का है? 90 डिग्री का। तो 90 डिग्री का है तो हम कौन सी थ्योरम लगाएंगे? पीजीटी, पाइथागोरस थ्योरम। देखना दोस्तों पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, अपन इधर करेंगे अगर बोर्ड नहीं दिखे तो। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है? किन्हीं दो साइड का स्क्वायर का सम एक बड़ी साइड के स्क्वायर के बराबर होता है, ये अपने को याद रखना है। या एक बड़ी साइड का स्क्वायर दो छोटी साइड, एक परपेंडिकुलर हो गया और एक बेस हो गया, दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होता है, उसे पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं। I repeat again, एक भुजा का वर्ग दो छोटी भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है, उसे क्या कहते हैं हम? पाइथागोरस थ्योरम या पाइथागोरस प्रमेय कहते हैं। तो एच स्क्वायर क्या दिया है यहाँ पर? नहीं दिया है तो निकालना है, तो हम एच स्क्वायर ऐसा का ऐसे लिखेंगे। पी कितना है? फोर, तो फोर का स्क्वायर। बेस कितना है? थ्री, तो थ्री का स्क्वायर। देखना दोस्तों एच स्क्वायर बराबर चार का स्क्वायर सबको पता है सोलह, सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर सबको पता है नौ, तो एच स्क्वायर कितना आ गया? सोलह और नौ पच्चीस। बेटा यहाँ पर स्क्वायर हटाएंगे तो इसके ऊपर क्या लग जाएगा? अंडर रूट लग जाएगा। अब पच्चीस किसका स्क्वायर होता है? पाँच का, तो इसको बाहर निकालेंगे तो एच कितना आ गया? पाँच, मतलब हमारे पास एच भी क्या आ गया? पाँच आ गया। ठीक है, कम ऑन the topic, हम निकालेंगे साइन ए। तो साइन ए कैसे निकालेंगे, ध्यान देना। साइन ए, तो साइन ए क्या होता है? पाकिस्तान भूखा प्यासा अपॉन हिंदुस्तान हरा भरा। तो ये साइन थीटा हमारे पास होगा पी अपॉन एच। क्या होगा? P upon H. तो थीटा हमारे पास ए है, अगर यहाँ पर सी दिया रहता, ध्यान देना, अगर यहाँ पर सी दिया रहता तो हम इस पर हाथ रखते और परपेंडिकुलर कौन हो जाता? ये वाला। पर थीटा हमारे पास क्या है? ए, तो परपेंडिकुलर कौन हो गया? यही है जो इसमें है। तो साइन ए अपॉन क्या होता है? पी। पी मतलब हमारे पास है फोर और एच कितना आया? फोर। फोर से फोर कट गया, मतलब कितना आया? सॉरी हमने कुछ मिस्टेक कर दी है। एच हमारे पास कितना है? फाइव। एच हमारे पास कितना है? फाइव। तो पी कितना था पहले से ही? फोर, और एच कितना है? फाइव। मतलब साइन ए का मान जो आया है वो आया फोर अपॉन फाइव। ये हमारा आंसर है। देखना आपको रिवीजन करना है, अगर आप रिवीजन नहीं करोगे तो कुछ भी पॉसिबल नहीं है। आपके मम्मी पापा का सपना इसी पर डिपेंड करता है। धन्यवाद।